समर वेकेशन ख़त्म होने को है, लेकिन बच्चों की डिमांड ख़त्म होने का नाम ही नहीं ले रही है। तो आज मेरे बच्चों ने डिमांड की है mango dolly की। मार्केट से लाके तो खाते हैं, लेकिन बोल रहे हैं कि मम्मी आप बना के दो। तो चलिए आज बनाते हैं mango dolly. तो mango dolly बनाने के लिए हमें चाहिए दूध। तो रुद्र को मैंने भेजा था तो वो दूध लेके आ गया है। तो चलिए आज घर पे ही बनाते हैं mango dolly. मैं भी फ़र्स्ट टाइम बना रही हूँ, देखते हैं कैसी बनती है। I hope कि अच्छी बने। तो दूध मैंने यहाँ पे ले लिया है एक लीटर। यहाँ पे हम पूरा एक लीटर का दूध का यूज़ नहीं करेंगे, इसमें से हमें एक कप ही चाहिए। लेकिन घर में भी चाय वगैरह बनाने के लिए दूध चाहिए होता है तो मैंने साथ में ही मंगवा लिया और इसमें से हम थोड़ा सा दूध यूज़ करेंगे। घर पर mango dolly बनाने के बहुत सारे वीडियोस यूट्यूब पर अवेलेबल हैं, लेकिन आज मैं जो mango dolly बनाऊंगी उसमें हम mango का यूज़ नहीं करेंगे। जी हाँ, यहाँ पे हम बिना mango के mango dolly बनाने वाले हैं। तो अगर mango का सीज़न चला जाए, आपके घर पे mango नहीं है, आपको विंटर में या फिर मानसून में भी mango dolly बनानी है घर पे और खानी है, तो आप इसे इजीली बना सकते हो। तो यहाँ पे मैंने एक पैन ले लिया है और पैन के अंदर मैंने डाल दिया है एक कप दूध। तो यहाँ पे सबसे पहले हम बनाएंगे वनीला आइसक्रीम, क्योंकि mango dolly के अंदर जो वाइट कलर का पार्ट होता है वो वनीला आइसक्रीम होती है। तो वनीला आइसक्रीम भी हम घर पे ही बनाएंगे। तो यहाँ पे एक कप के अंदर मैंने तीन से चार चम्मच जितना दूध ले लिया है और उसके अंदर मैंने एक चम्मच भर के कॉर्नफ्लावर डाल दिया है और उसे अच्छे से मिक्स कर लिया है। और अब यहाँ पे हम दूध को थोड़ा सा गर्म होने देंगे। दूध थोड़ा सा गर्म हो जाए फिर इसके अंदर डाल देंगे चीनी। तो यहाँ पे चीनी मैंने तीन चम्मच जितनी ली है। अगर आप ज़्यादा स्वीट खाते हो तो ज़्यादा भी चीनी ऐड कर सकते हो। और अब ये जो कॉर्नफ्लावर वाला मिक्सचर है वो दूध के अंदर डाल देना है। एक साथ ही हम नहीं डालेंगे, थोड़ा थोड़ा करके डालेंगे। और स्पैचुला से इसे लगातार हम चलाते रहेंगे ताकि इसके अंदर लम्स ना बने। गैस की फ्लेम को अभी हमें लो रखना है, क्योंकि हाई फ्लेम रखेंगे तो मिक्सचर नीचे चिपक सकता है। तो लो फ्लेम पे हमें इसे पकाना है जब तक कि ये मिक्सचर गाढ़ा ना हो जाए। तो आप देख सकते हो कि मिक्सचर अच्छे से गाढ़ा होने लगा है। मिक्सचर बराबर से गाढ़ा हो जाए उसके बाद हमें गैस की फ्लेम को ऑफ कर लेना है और ये मिक्सचर को हमें निकाल लेना है अलग से एक बोल में और इसे हमें एकदम ठंडा कर लेना है। इसे हमें रख लेना है फ्रिज में। जब ये रूम टेम्परेचर पे आ जाए उसके बाद ही हम इसे फ्रिज में रखेंगे। इस मिक्सचर को हमें फ्रिज में खुला नहीं रखना है। अगर आप इसे खुला रखोगे तो मिक्सचर ऊपर से सूख जाएगा। तो इसके ऊपर कोई प्लेट वगैरह रख दें और बाद में उसे फ्रिज में रखें ताकि ऊपर से ये जो मिक्सचर है वो सूख ना जाए। तो चलिए मिक्सचर को मैंने रख दिया है फ्रिज में और यहाँ पे मैं फ्रिज से लेके आ गई हूँ बहुत सारा सामान। तो मैंने ले लिया है आइस क्यूब और यहाँ पे मैंने ले ली है फ्रेश क्रीम, जो अमूल की फ्रेश क्रीम आती है वो मैंने ले ली है। और एक बोल, बड़ा सा बोल मैंने ले लिया है, उसके अंदर रख दिया है नीचे आइस क्यूब और एक कांच का मैंने बोल लिया है, उसे मैंने पहले से ही फ्रीज़र में ठंडा होने के लिए रख दिया था और उसे मैंने रख दिया है आइस क्यूब के ऊपर। और ये जो फ्रेश क्रीम है वो सारी हम डाल देंगे बोल में और इस तरह के डबल बीटर से हमें इसे बीट कर लेना है। अगर आपके पास इस तरह का बीटर नहीं है तो आप विस्कर से भी इसे विस्क कर सकते हो।
तो चलिए थोड़ा बहुत इसे विस्क कर लेंगे, उसके बाद इसके अंदर ऐड करेंगे वनीला एसेंस। तो यहाँ पे मैंने वन टेबल स्पून जितना वनीला एसेंस ऐड किया है। और अब इसके अंदर ऐड कर देंगे कॉर्नफ्लावर वाला मिक्सचर जो हमने बना के रेडी किया था, वो भी अच्छे से ठंडा हो गया है। और अब इसे फिर से हम फेंट लेंगे। तो आप देख सकते हो कि इसकी जो क्वांटिटी है वो बढ़ गई है। इसे हमें लगातार पाँच से सात मिनट के लिए फेंट लेना है। और विस्कर से अगर आप अगर आप इसे फेंट रहे हो तो थोड़ा सा ज़्यादा इसे फेंटना पड़ेगा। आप इसे मिक्सचर में चलाएंगे तो नहीं चलेगा, इसे इस तरह फेंटना ही होगा। तो चलिए यहाँ पे हमारा वनीला आइसक्रीम का बेस रेडी हो चुका है और अब इसे भर लेते हैं मोल्ड में। तो यहाँ पे मेरे पास इस तरह के मोल्ड है, तो इस मोल्ड में मैंने इसे भर लिया है। इसे हमें पूरा नहीं भरना है, इसे हमें थोड़ा सा खाली रखना है ऊपर से। तो आप देख सकते हो कि मैंने इसके अंदर कितना ये जो आइसक्रीम वाला मिक्सचर है वो भरा है। तो इस तरह मोल्ड के अंदर हम सारा मिक्सचर भर लेंगे। अगर आपके पास इस तरह के मोल्ड नहीं है तो आप पेपर कप का भी यूज़ कर सकते हो। पेपर कप में भी इस तरह ही ये मिक्सचर भर लेना है और ऊपर से थोड़ा सा इसे खाली रखना है। इसे मैंने कवर कर लिया है पॉलीथीन रैप से। आप यहाँ पे एल्यूमिनियम फॉइल का भी यूज़ कर सकते हो। और अब इसके ऊपर हमें कट लगा लेना है चाकू की हेल्प से। तो छोटे छोटे हम कट लगा लेंगे और इसके ऊपर लगा देंगे स्टिक। तो इस तरह के स्टिक मार्केट में इजीली अवेलेबल है। अगर आपके पास इस तरह के स्टिक्स नहीं है तो आप क्या करें, आप घर पे आइसक्रीम खाने के लिए लाते ही होंगे mango dolly या फिर चोकोबार वगैरह, तो उसकी जो स्टिक आती है वो हम रख लेंगे और इसका यूज़ इस तरह करेंगे। तो मैं पहले ऐसा ही करती थी, लेकिन अभी मेरे पास ये स्टिक है तो मैंने इसका यूज़ किया है। और ये जो आइसक्रीम मैंने बनाई है उसे मैंने फ्रीज़र में सेट होने के लिए रख दिया है। तकरीबन पाँच से छः घंटे लगेंगे उसे सेट होने के लिए। और ये जो वनीला आइसक्रीम का बेस बच गया था उसे भी मैंने एक एयर टाइट कंटेनर में भर लिया है और उसे भी सेट होने के लिए रख दिया है। और यहाँ पे दूसरा दिन हो गया है। अगले दिन थोड़ा सा लेट हो गया था, रात हो गई थी तो मैंने शूट नहीं किया है। तो यहाँ पे सुबह सुबह मैं आ गई हूँ किचन में और यहाँ पे मैंने ले लिया है टैंग। तो यहाँ पे मैंने mango फ्लेवर वाला टैंग ले लिया है क्योंकि आज हम mango dolly बनाने के लिए mango का यूज़ नहीं करने वाले हैं। तो आज हम यूज़ करेंगे टैंग का क्योंकि इसका टेस्ट बहुत ही बढ़िया होता है। तो यहाँ पे मैंने छोटा वाला पैकेट जो आता है वो पूरा पैकेट ले लिया है और इसके अंदर हम डाल देंगे पानी। तो पानी यहाँ पे हम ज़्यादा नहीं डालेंगे, थोड़ा सा ही पानी डालेंगे। तो यहाँ पे तकरीबन मैंने हाफ कप जितना पानी लिया है और चम्मच से इस तरह इसे हमें अच्छे से घोल लेना है। अगर आपको लगे कि मिक्सचर थोड़ा सा गाढ़ा है तो आप थोड़ा सा पानी और ऐड कर सकते हो, लेकिन ज़्यादा हम इसे लिक्विड ही नहीं बनाएंगे क्योंकि हमें इसे थोड़ा सा थिक रखना है। तो चलिए इसे मैंने अच्छे से मिक्स कर लिया है और यहाँ पे हमारी जो आइसक्रीम है वो भी अच्छे से सेट हो गई है। और ये देखिए रुद्र को मस्ती सूझ रही है, घर पे है, वैकेशन चल रहा है और mango dolly देख के तो वो खुश हो गया है।
तो चलिए अभी, लेकिन अभी उसे खाने में के लिए नहीं मिलेगी क्योंकि अभी इसे बनने में थोड़ी सी और देर लगने वाली है। तो यहाँ पे मैंने पॉलीथीन निकाल ली है और ये जो आइसक्रीम है वो अच्छे से सेट हो गई है। तो आप इस तरह हाथों से उसे रगड़ोगे तो भी ये इजीली निकल जाएगी। तो आप देख सकते हो कि कितनी इजीली ये बाहर आ गई है, बिल्कुल भी टूटी नहीं है और परफेक्टली हमारी आइसक्रीम जम के रेडी हो गई है। और दूसरा तरीका आपको मैं बताऊंगी। तो आपको क्या करना है, एक ग्लास ले लेना है और उसके अंदर ले लेना है थोड़ा सा पानी, रूम टेम्परेचर वाला पानी यहाँ पे लेंगे, एकदम ठंडा पानी नहीं लेंगे। और पानी में इसे थोड़ी देर के लिए हम डुबो के रखेंगे और इस तरह हम उसे थोड़ा सा हिलाएंगे तो ये आइसक्रीम भी इजीली निकल जाएगी। तो इस तरह आप दोनों तरीकों में से जो आपको पसंद हो वो आप यूज़ कर सकते हो। तो चलिए सारी आइसक्रीम को मैंने निकाल लिया है और अब फटाफट से इसे वापस से हम रख देंगे फ्रीज़र में ताकि ये मेल्ट ना हो जाए। और अब ये जो मोल्ड है उसे हमें धो के अच्छे से क्लीन कर लेना है, उसे ड्राई कर लेना है क्योंकि इसका यूज़ हमें वापस से करना है। तो चलिए सारे मोल्ड को मैंने अच्छे से धो लिया है और अब इसे कपड़े से मैं अच्छे से पोंछ लूँगी। और अब इसके बाद हमें जो उसका स्टैंड है उसके अंदर ये सारे मोल्ड को वापस से लगा लेना है। तो सारे मोल्ड को मैंने वापस से लगा लिया है। और अब ये जो हमने मिक्सचर बनाया था टैंग वाला, mango फ्लेवर वाला, उसे हमें इस जो मोल्ड है उसके अंदर भर लेना है। तो इसके अंदर तकरीबन दो से तीन चम्मच हम भर लेंगे। जितना हमने ऊपर से पार्ट खाली रखा था मोल्ड के अंदर, हमने जब वनीला आइसक्रीम भरी थी तब ऊपर का पार्ट जो खाली था उतना हम उसे नीचे से कवर कर लेंगे, मतलब कि उसे भर लेंगे। तो तकरीबन दो से तीन चम्मच इसके अंदर जाएगा। और अब मैं लेके आ गई हूँ वापस से वनीला आइसक्रीम जो हमने फ्रीज़र में रख दी थी और इसे हमें डाल देना है मोल्ड के अंदर। तो आप देख सकते हो कि अच्छे से ये जो कोटिंग है mango टैंग की इसके ऊपर हो रही है। और इस तरह सारे आइसक्रीम को हमें मोल्ड के अंदर रख लेना है और वापस से ये जो पॉलीथीन थी उसे हमें ऊपर से लगा लेना है और उसे वापस से हमें रख लेना है फ्रीज़र में। तो इसे वापस से हमें पाँच से छः घंटे के लिए सेट होने के लिए रख देना है। यहाँ पे हमारी वनीला आइसक्रीम अच्छे से सेट हो गई है। तो चलिए वनीला आइसक्रीम ट्राई करते हैं कैसी बनी है। इस वनीला आइसक्रीम को आप बहुत जगह पे यूज़ कर सकते हो। अभी गर्मियाँ चल रही हैं तो आप इसे शेक बना सकते हो, ब्राउनी के साथ इसे खा सकते हो, लेकिन मैंने और रुद्र ने इसे चॉकलेट सिरप के साथ एंजॉय किया। टेस्ट में ये बहुत ही बढ़िया बनी थी। तो आप घर पे इस तरह वनीला आइसक्रीम भी इजीली बना सकते हो। तो चलिए रुद्र को टेस्ट करवाते हैं। तो उसे तो बहुत ही अच्छी लगी और मुझे भी ये बहुत ही अच्छी लगी। तो यहाँ पे पाँच से छः घंटे हो चुके हैं, शाम हो गई है और हमारी जो mango dolly है वो भी रेडी हो गई है। तो चलिए अब इसे निकालते हैं, देखते हैं कि ये कैसी बनी है। फर्स्ट टाइम इसे मैंने ट्राई किया है, देखने में तो अच्छी लग रही है, टेस्ट में कैसी लग रही है हम देखते हैं। तो यहाँ पे मैंने वापस से वही मेथड यूज़ किया है। ग्लास के अंदर मैंने थोड़ा सा पानी ले लिया है और उसे निकाला है। तो आप देख सकते हो कि इजीली ये निकल गई है, देखने में बहुत ही बढ़िया लग रही है।
और खाने में बहुत ही टेस्टी थी। तो आप घर पे इसे एक बार ज़रूर ट्राई कर सकते हो। तो ये देखिए, फटाफट से सारी mango dolly मैंने निकाल ली है। तो चलिए अब इसे टेस्ट करते हैं। मेरे घर में तो ये mango dolly सबको बहुत ही पसंद आई है और अगर आपको भी ये रेसिपी अच्छी लगी है तो please like कीजिए एंड चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब। मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय, जय श्री कृष्णा।